किसान साथियों, यदि आप गेहूँ की पछेती बुआई करने जा रहे हैं तो इस वीडियो में मैं आज आपको बताने वाला हूं कि गेहूं की पछेती बुआई में हमें बीज की सही मात्रा कितनी लेनी चाहिए और पिछेती बुआई में हमें खाद की कितनी मात्रा लेनी चाहिए और कौन कौन सी खाद हमें डालनी चाहिए गेहूं की पिछेती बुआई करते समय। तो यदि किसान भाई आप पिछेती बुआई करने जा रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज़ पूरा वीडियो अवश्य देखिएगा। इस वीडियो से आज आपको बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है। हेलो नमस्कार किसान साथियों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं बहुत ही बढ़िया होंगे। बहुत सारे कारणों की वजह से इस वर्ष बहुत सारे किसान भाई गेहूं की पछेती बुआई करने जा रहे हैं। पिछेती बुआई करते समय किसान भाइयों हमें बहुत सारी सावधानियों को रखना होगा। हम सामान्य बुआई की तरह उसमें ना ही उर्वरक डाल सकते हैं, ना ही सामान्य बुआई की तरह उसमें हम बीज की मात्रा डाल सकते हैं, क्योंकि किसान भाइयों सामान्य बुआई में सामान्य बीज की मात्रा की आवश्यकता होती है, लेकिन जब हम गेहूं की लेट बुआई कर रहे हैं तो उसके लिए हमें बहुत सारी सावधानियां और बीज की मात्रा जो है और सही करना पड़ेगा हमें। तो उसी के बारे में आज हम बात करेंगे किसान भाइयों। यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे किसान भाइयों तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिए, ताकि इसी प्रकार की हंड्रेड परसेंट ऑथेंटिक जानकारी आपको भविष्य में भी हम आपको देते रहें। सबसे पहले किसान भाइयों आपको बीज की मात्रा सही लेनी है। जब हम सामान्यतः अपने गेहूँ की बुआई करते हैं किसान भाइयों अगेती समय पर, तो उसमें हम बीज की मात्रा पैंतीस किलो से लेकर पैंतालीस किलो के बीच रखते हैं, जो एक संतुलित मात्रा है। उससे जो है हमारी जो है पैदावार काफ़ी अच्छा होता है और हमारा जो खेत का जमाव होता है वो काफ़ी बढ़िया रहता है। लेकिन किसान भाई अब हमारी जो गेहूं की फसल है वो काफ़ी पिछड़ गई है, बहुत सारे दाने जो हम डालेंगे वो जमेंगे नहीं, तो इसके लिए किसान भाई अब हमें बीज की मात्रा आप थोड़ी सी बढ़ानी पड़ेगी। अब हम उसमें 50 से लेकर 60 किलो बीज इस्तेमाल करेंगे, ताकि किसान भाइयों कुछ बीज जो नहीं जमेंगे उनकी जगह पर जब हम एक्स्ट्रा बीज उसमें डाले रहेंगे वह भी अगर जम जाएंगे, हमारा खेत है वो काफ़ी हरा भरा लगेगा और जो हमारे खेत में गेहूँ की मात्रा होगी वो काफ़ी अच्छी होगी। तो किसान भाई आपको ध्यान रखना है, अगर आप पिछेती बुआई कर रहे हैं तो आपको बीज की मात्रा 50 किलो से लेकर 60 किलो प्रति एकड़ लेनी है। यह एक संतुलित डोज है पिछेती बुआई के लिए। इसी के साथ साथ किसान भाइयों आपको यह भी ध्यान रखना है कि जब भी आप गेहूं की पछेती बुआई करें किसान भाइयों तो उसमें रोग लगने की संभावना बिल्कुल है, बिल्कुल उसमें रोग लग सकता है, क्योंकि अब बहुत ज़्यादा पिछड़ चुकी है हमारी गेहूं की फसल। तो उसको जब भी आप बोएं किसान भाइयों तो किसी फंगिसाइड से अपने गेहूं का बीज उपचारित अवश्य कर लें। यह बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है किसान भाइयों पिछेती बुआई में। अगर ऐसा आप नहीं करेंगे तो जब बाद में आपकी फसल खराब होगी सबसे पूछते फिरेंगे कि इसमें मैं क्या डालूँ। तो इससे पहले इससे पहले ही किसान भाइयों क्यों ना हम सौ डेढ़ सौ रुपया खर्च करके उससे अच्छे से बीज उपचारित कर लें, ताकि हमारा उत्पादन जो है वो हमें बहुत बढ़िया मिले, बहुत सारे रोग लगने से हमारी गेहूं की फसल बच जाए। तो आपको ध्यान रखना है गेहूं बिना बीज उपचारित किए नहीं बोना है। अगला है किसान भाइयों कि कितना उर्वरक हमें डालना चाहिए और कौन कौन से उर्वरक हमें डालने चाहिए। किसान भाइयों जब हम गेहूं की पिछेती बुआई कर रहे हैं तो मुख्यतः हमें नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास और जिंक इन चारों का होना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। इनमें से किसी की कमी ना करें किसान भाइयों। यदि आप डीएपी डाल रहे हैं तो आप 50 किलो प्रति एकड़ डीएपी डालें, उसके साथ किसान भाइयों 45 किलो आपको यूरिया डालनी है और उसके साथ साथ 25 किलो पोटास और 10 किलो उसमें आपको जिंक सल्फेट मिलाना है किसान भाइयों। इन चारों का मिला इन चारों को मिलाकर अपने खेत में डालेंगे आप तभी अच्छा उत्पादन होगा।
उसके बाद उससे पहले किसान भाइयों एक प्रो टिप्स ये है, यदि आपके पास कहीं गोबर की सड़ी हुई खाद है उसको आप डाल देते हैं किसान भाइयों तो आपकी फसल में चार चांद लगने वाले हैं। तो यदि आपके पास गोबर की सड़ी हुई खाद है तो वह बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है, अगर थोड़ी सी भी उपलब्ध हो तो वह ज़रूर अपने खेत में डालकर ही बुआई करें। तो किसान भाइयों इसी रेशियो इसी रेशियो को आपको पालन करना है। एक एकड़ में आपको इतना ही डीएपी, इतना ही एनपीके, इतना ही यूरिया और इतना ही पोटाश, इतना ही जिंक आपको डालना है। यदि किसान भाइयों आप एनपीके का प्रयोग कर रहे हैं तो एनपीके का भी प्रयोग आप पचास किलो से कर सकते हैं और उसमें चालीस किलो यूरिया डाल सकते हैं आप, उससे भी बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन आपका बन जाएगा। और साथ साथ में जिंक सल्फेट डाल दें तो भी ये बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन है पिछेती बुआई के लिए किसान भाइयों, गेहूं की फसल के लिए। जब हम इन चारों उर्वरकों को किसान भाइयों मिलाकर अपने खेत में डाल देंगे तो जो हमारे गेहूं का जमाव होगा वह बहुत ही बढ़िया होगा, बहुत ही सुंदर तरीके से होगा, क्योंकि चारों मुख्य पोषक तत्व हैं किसान भाइयों हमारे गेहूं के जमाव के लिए, अंकुरण के लिए। तो ये चारों उसमें अपना काम करेंगे तो हमारे जो गेहूँ का जमाव होगा वह बहुत बढ़िया होगा। यदि किसान भाइयों हमारा जमाव अच्छा होगा तो हमारे गेहूँ का जो उत्पादन है वह तो अच्छा निकलेगा ही, अगर हम उससे अगर हम उसको अच्छे से देखभाल करते रहेंगे, समय समय पर पानी लगाते रहेंगे तो। तो यह था आज का वीडियो किसान भाइयों। वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अपनी राय देना चाहते हैं, कुछ सुझाव देना चाहते हैं तो भी आप दे सकते हैं। और अगर वीडियो आपको पसंद आया हो किसान भाइयों तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि किसान भाइयों ऐसी ही जानकारी आपको इस चैनल के माध्यम से आगे भी मिलती रहेगी। किसान साथियों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।